agnipath योजना को लेकर युवाओं द्वारा देश भर में प्रदर्शन जारी है। हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं आम आदमी पार्टी से राज्यसभा सांसद संजय सिंह। संजय जी, जिस तरह से लगातार देश भर में युवाओं द्वारा हिंसक प्रदर्शन जारी है, आपको लगता है कि जो सरकारी प्रतिष्ठान है देश भर में उसको युवाओं द्वारा हानि पहुंचाई जा रही है, प्रभावित की, की जा रही है?
देखिए, ये मोदी जी की जो सरकार है ये भ्रष्ट पथ पे चल चुकी है, इसलिए ये agnipath योजना लाई गई है। ये agnipath योजना है क्या, इस बात को हमें समझना होगा। ये एक बहुत ही खतरनाक योजना है और भारत की सुरक्षा के साथ खिलवाड़ है। ये ये देश की सुरक्षा के साथ खिलवाड़ करने का काम मोदी सरकार कर रही है। सेना को उन्होंने सिक्योरिटी गार्ड ट्रेनिंग सेंटर बना दिया है। चार साल एक नौजवान को तैयारी करने में लग जाता है। चार साल के बाद वो सेना में भर्ती होगा। भर्ती होने के बाद दो साल उसके छुट्टियों में और ट्रेनिंग में वहां पर जाएंगे और दो साल की वो कुल नौकरी करेगा। उसके बाद सेना से उसको भगा दिया जाएगा। आप भीख मांगिए, आत्महत्या करने को मजबूर होइए या किसी प्राइवेट कंपनी के बाहर जाके उसके घर या दफ्तर में उसके बच्चों को खिलाने का काम कीजिए, सिक्योरिटी गार्ड का काम कीजिए। देश के नौजवानों को, बीस करोड़ नौजवानों को धोखा देने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है। ये उनके पेट और पीठ दोनों पर लात मारने का काम मोदी जी की सरकार ने किया है। आप मुझे बताइए, आज सेना का जो गौरव है वो इस कारण से है कि मरने मिटने के जज्बे के साथ सेना में नौजवान भर्ती होता है। वो देश की सुरक्षा के लिए अपना सर्वत्र न्यौछावर करने की मंशा के साथ सेना में भर्ती होता है। इस योजना में चार साल की अगर आप नौकरी दे रहे हैं, पच्चीस परसेंट लोगों को आप रखने की बात कर रहे हैं, तो उस पच्चीस परसेंट की श्रेणी में आने के लिए हमारे नौजवानों को सरकारी अधिकारी, जो वहां सेना के बड़े-बड़े अधिकारी होंगे, उनको खुश करने में पूरा समय बीत जाएगा। कैसे अपने अधिकारियों को खुश रखें, कैसे वो, आ, आ, उनसे पच्चीस परसेंट में श्रेणी में आने के लिए पैरवी करते रहें, इसके लिए ये काम करेंगे। तो ये, ये कुल मिलाकर, आ, चंद प्राइवेट कंपनियों को जो हिंदुस्तान की, आ, खदानों पर कब्जा करने जा रही हैं, जिन्होंने हिंदुस्तान के एयरपोर्ट पे कब्जा कर लिया है, पोर्ट पे कब्जा कर लिया है, सेल पे कब्जा कर लिया है, कोल पे कब्जा कर लिया है, एलआईसी पे कब्जा कर लिया है, हिंदुस्तान के तमाम बड़े संस्थान नरेंद्र मोदी जी ने चंद पूंजीपतियों के हाथों बेच दिया है, इस देश की को गिरवी रख दिया है, उनकी संपत्तियां बेच दी हैं देश की। अब उन्हीं व्यापारियों के लिए, उन्हीं पूंजीपतियों के लिए ट्रेंड सिक्योरिटी गार्ड तैयार करने की ये योजना है।
संजय जी,
और मैं पूछना चाहता हूं कि अगर ये इतनी अच्छी योजना है तो भारतीय जनता पार्टी के सारे विधायक, मंत्री, सांसद, मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री, ये सब अपने परिवार के बच्चों को इस योजना के तहत चार साल साल सेना में भेजें।
आप मुझे बताइए, पेंशन नहीं, तनख्वाह ठीक से नहीं, भविष्य कुछ है नहीं, चार साल तैयारी करने में जाए, चार साल सेना की नौकरी करे और उसके बाद सड़क पर आ जाए। सेना में चार साल नौकरी करने के बाद वो किस काबिल बचेगा? क्या कर लेगा वो? हाई स्कूल पास बच्चा क्या करेगा वो? इंटर पास बच्चा क्या करेगा वो? वो सिक्योरिटी गार्ड की नौकरी कर लेगा या भुखमरी के कारण आत्महत्या कर लेगा? और ऐसे जुमले फेंकते हैं हमारे प्रधानमंत्री जी, कभी कहते हैं दो करोड़ नौकरी देंगे, कभी कहते हैं पकौड़ा बेच के नौकरी कर लो, कभी कहते हैं गोबर योजना आ गई है, गोबर बेच के पैसे कमाओ। तो एक अजीब सरकार हिंदुस्तान में चल रही है जिसने नोटबंदी से इस देश की अर्थव्यवस्था को बर्बाद किया, जिसने जीएसटी से व्यापारियों के व्यापार को बर्बाद किया, जिसने हिंदुस्तान की तमाम सरकारी संपत्तियों को बेचकर कर्मचारियों को बर्बाद किया, जिसने देश के अंदर काले कानून लाकर किसानों को बर्बाद किया और ये agnipath योजना लाके नौजवानों को बर्बाद किया। तो किसको छोड़ा इन्होंने? कर्मचारियों को बख्शा नहीं, माताओं बहनों को महंगाई से तोड़ दिया। किसको बख्शा इन्होंने? नौजवान सुखी नहीं, किसान सुखी नहीं, कर्मचारी खुश, खुश, सुखी नहीं, व्यापारी सुखी नहीं। तो चंद पूंजीपतियों को फायदा पहुंचाने के लिए उनके द्वारा खरीदी गई सरकारी कंपनियों में सिक्योरिटी गार्ड रखने के लिए ये ट्रेनिंग सेंटर बना दिया सेना को इन्होंने।
अभी राजनाथ सिंह का एक बयान आया है, डैमेज कंट्रोल की तरफ दिखाई दे रहा है सरकार, और साफ तौर पर कहा कि जो भर्ती की जो आयु सीमा है वो 21 से 23 कर दी गई है।
किस, किस साल के लिए?
मतलब
सिर्फ एक साल के लिए। लेकिन भर्ती की जो भर्ती का जो टाइम पीरियड है नौकरी का, वो बढ़ाया गया क्या? सत्रह साल तक आर्मी में नौकरी करने का जो नियम था वो लागू किया गया क्या? आपने सिर्फ इसी साल के लिए, सिर्फ एक साल के लिए आपने कहा कि हमने आयु सीमा तेईस साल कर दी, उसके बाद फिर आयु सीमा वही वही आयु सीमा, और उसके बाद क्या किया आपने? चार साल में आपको मार के भगा दिया जाएगा, जाओ सड़क पे घूमो। तो पहले दो करोड़ नौकरियां, फिर पकोड़ा योजना, फिर कटोरा योजना, फिर गोबर योजना। इस देश के नौजवानों के दिमाग में गोबर भरने का काम इस गोबर योजना की सरकार ने किया है। गोबर भरा हुआ है सरकार के दिमाग में और नौजवानों के दिमाग में भी ये लोग गोबर भर रहे हैं। कह रहे हैं गोबर बेचो, गोबर बेचो, गोबर लेके आए हैं, गोबर बेचो।
संजय जी, एक
क्या बोला था मोदी जी ने UTTAR PRADESH के चुनाव में?
मोदी ने सीख लिया है गोबर से कैसे पैसा कमाओगे, तो तो नौजवानों को गोबर से लखपति करोड़पति बनाए बना रहे थे। कहां गया? कंडा लेके घूम रहे हैं सब नौजवान। शमशान में ही खरीद ले कुछ कंडा उनके गोबर का, कोई कहां ले जाके बेचे? मोदी जी के सर पे पटके या उनके कार्यालय में जाके बेचे गोबर। कहां बेचना है नौजवानों को गोबर, बताइए आप।
एक अंतिम सवाल, यूपी के मंत्री स्वतंत्र देव सिंह का एक बयान आया है, उन्होंने कहा है कि आ, किसानों को जिस तरह से भड़का रही थी विपक्ष, अब युवाओं को भी भड़का रही है विपक्ष।
अच्छा, तुम सबको मारते जाओ, तुम नोटबंदी से देश की अर्थव्यवस्था को चौपट करो, विपक्ष कुछ नहीं बोलेगा, देश की जनता खामोश अपने घरों में बैठी रहे। तुम महंगाई से माताओं बहनों की रसोई, उनके चूल्हे को बर्बाद कर दोगे, देश की जनता खामोश रहे, चुपचाप महंगाई बर्दाश्त कर ले। तुम देश की संपत्तियां, रेल, सेल, कोल, एलआईसी सब बेच दोगे, देश की जनता खामोश रहे। तुम अग्निपथ योजना के तहत हमारे नौजवानों को प्राइवेट कंपनियों का गुलाम बनाने जा रहे हो, उनको सिक्योरिटी गार्ड और उनके घर की रखवाली करने की नौकरी देने जा रहे हो। आप चाहते हैं पूरे देश का नौजवान और पूरा विपक्ष इस पे खामोश रहे। मैं ये कहना चाहता हूं, लोकतांत्रिक ढंग से डेमोक्रेसी में हमको अपने अधिकारों के लिए आवाज उठाने का हक है और वो इस देश के नौजवानों को भी करना चाहिए, सभी वर्गों को करना चाहिए। जो वर्ग दुखी होगा वो करेगा इसको, वो करेगा। मैंने कहा तो आपको, नोटबंदी से, जीएसटी से, देश की संपत्तियां बेच के, महंगाई से, अग्निपथ योजना से पूरे देश को बर्बाद कर दिया इन लोगों ने। और हर चीज को एक जुमले के रूप में प्रस्तुत करते हैं। अब नाम ऐसा भारी भरकम दे दिया, अग्निवीर बनो, अग्निपथ हैं? अग्निपथ बनेंगे सांसद विधायक के लड़के भाजपाइयों के, इनके मंत्रियों के बेटे जो है वो अग्निवीर बनेंगे। भर्ती करा दें, स्वतंत्र देव सिंह जी अपने बेटों को भर्ती करा दें सेना में, अग्निवीर बनवाएं बनवाएं। ज्यादातर के तो परिवार नहीं है, तो मैं उस पर कोई टिप्पणी कर नहीं सकता, ना मोदी जी के, ना खट्टर जी के, ना योगी जी के। लेकिन जिनके परिवार हैं उन मां बाप का दर्द जाकर पूछिए। बहुत सारे नौजवानों ने आत्महत्या कर ली, पेड़ पे लटक के मर गए सेना की तैयारी करते करते कि एक नौकरी मिल जाएगी सेना में। चिट्ठी लिख के मरा हरियाणा का नौजवान कि बापू अगले जन्म में सेना में जाऊंगा। तो ये हालत बनी है देश की। बातें करते हैं लोग बड़ी बड़ी।
और कोई भी बात करिए, विपक्ष जिम्मेदार है। तुम देश को बर्बाद करोगे, सारा विपक्ष आंख पे पट्टी बांध करके देखता रहे तो तुम धृतराष्ट्र बन सकते हो, तुम्हारी सरकार धृतराष्ट्र बन सकती है, तुम्हारी पार्टी धृतराष्ट्र बन सकती है, आंख पे पट्टी बांध के तुम लोग बैठ सकते हो। बाकी जितने भी संवेदनशील लोग हैं वो इस मद-, इस मसले पे, इस मुद्दे पे बोलेंगे। इन भाजपाइयों का फार्मूला क्या है? एक ही फार्मूला है, सिर्फ एक फार्मूला, कटोरा लेके नौजवानों भीख मांगते रहना, आवाज मत उठाना, वोट बीजेपी को ही देना, क्योंकि हम मुसलमानों को ठीक कर रहे हैं। माताओं बहनों, भले ही तुम्हारी रसोई बर्बाद हो जाए, महंगाई से टूट जाए कमर तुम्हारी, लेकिन लाइन लगा के बीजेपी को वोट देते रहना, क्योंकि हम मुसलमानों को बर्बाद कर रहे हैं। व्यापारी भाइयों, तुम्हारा व्यापार चौपट हो जाए, बर्बाद हो जाए, किसी काम के न बचो, आत्महत्या कर लो, लेकिन वोट बीजेपी को ही देते रहना, क्योंकि हम मुसलमानों को ठीक कर रहे हैं। देश के लोगों, नोटबंदी से सड़क पर कराहते रहना, कोरोना की महामारी में कराहते रहना, नदी के घाट पे भले ही तुम्हारी लाश सड़ जाए, लेकिन वोट बीजेपी को ही दे-, देना, क्योंकि हम मुसलमानों को ठीक कर रहे हैं। तो मुसलमानों को ठीक करते करते पूरे देश को ठीक कर दिया इन लोगों ने। एक चीज दिखाते रहते हैं, मुसलमानों को ठीक कर रहा हूं, मुसलमानों को ठीक कर रहे हैं, मुसलमानों को ठीक कर रहे हैं, बस खुश रहो सब लोग, इसी में खुश रहो, बर्बाद हो जाओ, चिंता मत करना, गर्दन कटा दो अपनी, हम मुसलमानों को ठीक कर रहे हैं। बस इसी चक्कर में बर्बाद कर दिया देश को, और कोई कारण नहीं।
आपसे बात करने के लिए शुक्रिया। कैमरा पर्सन रोहित के साथ पुष्कल, भारत समाचार, दिल्ली।